John Cena, Batista, Brock Lesnar, Randy Orton, Shelton Benjamin ऐसे कुछ ही नाम हैं जिन्होंने OVW में रेसलिंग की ट्रेनिंग ली। Netflix पर रेसलिंग से जुड़ी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्री आई है wrestlers, और मैं एज अ फ़ैन इसको रिव्यू करने वाला हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या है इंटरेस्टिंग इस documentary series में, आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और क्या आपको अपना टाइम स्पेंड करना चाहिए इस documentary series को देखने के लिए भी या नहीं। तो welcome to Wrestle Maniac. अगर आप WWE के अलावा ओवरऑल प्रो रेसलिंग के फ़ैन हैं तो आपने बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज पहले से ही देखी होंगी। कुछ स्कैंडल्स, कुछ गॉसिप्स, कुछ dark secrets of the ring, इन सब के बारे में तो बहुत सारी डॉक्यूमेंट्री बनी है, लेकिन ये जो डॉक्यूमेंट्री है wrestlers, वो है स्पेसिफिकली OVW के बारे में। अब OVW है Ohio Valley Wrestling. सन 2000 और 2008 तक Ohio Valley Wrestling was the developmental centre for WWE, जहां पर उसके नए स्टार्स को वो ट्रेनिंग देते थे और कल के सुपरस्टार्स बनाते थे। John Cena, Batista, Brock Lesnar, Randy Orton, Shelton Benjamin ऐसे कुछ ही नाम हैं जिन्होंने OVW में रेसलिंग की ट्रेनिंग ली। इसके अलावा CM Punk, Big Show, Mark Henry, JBL और ऐसे बहुत सारे wrestlers हैं जो OVW में देखे जा चुके थे हमें पहले। इस सीरीज में हमें बताया जाता है बैक स्टेज क्या-क्या चलता है एक रेसलर की लाइफ में, OVW किस फाइनेंशियल कंडीशन में है, किस तरह से वो अपने आप को सस्टेन कर रही है बस ताकि वो शट डाउन ना हो पाए, उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस की प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस किया गया है इस documentary series में और बताया गया कि किस तरह से वो चार्ज लेते हैं, आइडिएट करते हैं और डेवलप करते हैं their own WrestleMania, यानी कि द बिग वन। अब जैसे कि रेसलिंग एक स्टोरी टेलिंग का एक्सप्रेशन है, एक art of physical story telling है, एक एंटरटेनमेंट का साधन है जहाँ पर गुड वर्सेस इविल की स्टोरी हमें बताई जाती है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि जो सोसाइटी में होता है उसको रिफ्लेक्ट करता है। जब एटीज़ की रेसलिंग में हमें देखते थे हल्क होगन, वो फ्लैग लेके आते थे रेसलिंग रिंग के अंदर, क्योंकि उस समय नेशनलिज्म का बहुत ज़्यादा चर्चा थी। जब नाइन्टीज़ तक आए हम तो स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन और उनके बाकी और साथी का एटीट्यूड एरा शुरू हुआ, जो कि रिफ्लेक्ट करता था कि उस समय सोसाइटी में क्या इमोशन है। रेसलिंग एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जो कि फैंटेसी फुलफिलमेंट करता है और OVW इसी चीज़ पर स्टैंड करती है। इस पूरी documentary series में बहुत सारे इमोशंस हमें देखने को मिले। हमें बताई गई wrestlers की बैक स्टोरी। अब इनमें से प्राइमरी थे हमारे एक इंडियन रेसलर mahabali Shera. उन्होंने बताया कि वो किस तरह से एक छोटे से गांव से आते हैं, किस तरह से उन्होंने स्ट्रगल करी, किस तरह से वो अमेरिका पहुंचे और वहां पर भी उनकी लाइफ कोई आसान नहीं है। वो कोई बहुत बड़े सुपरस्टार नहीं बन गए हैं, लेकिन हाँ वो ज़रूर बनना चाहते हैं। ज़िंदगी जीने के लिए वो इसके अलावा भी छोटे मोटे जॉब्स करते हैं, उससे पैसा कमाते हैं और अपने घर वालों यानी कि इंडिया में भेजते हैं। तो ऐसी स्ट्रगल और हसल की स्टोरी सिर्फ mahabali Shera की नहीं है। इस सीरीज़ में हमें और दिखती हैं Hollywood Haley J, जो कि उभरती हुई सितारा हैं और उनका भी ड्रीम है कि वो भी एक दिन WWE की टॉप की सुपरस्टार बने। इससे पहले कि हम वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आपने भी ये documentary series देखी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको सबसे ज़्यादा अच्छा क्या लगा इस documentary series में और क्या इंप्रूव हो सकता है इस सीरीज़ में।
तो आइए आगे कंटिन्यू करते हैं अपनी बातें। इसके साथ उनकी मॉम है जो कि खुद एक रेसलर रह चुकी हैं और अब OVW में काम भी करती हैं as a wrestler as well as as an agent. इसके साथ है Mr Pectacular, former TNA wrestler James Storm का भी एक कैमियो है इस सीरीज़ में। इसके अलावा OVW के जो को owner and CEO Al Snow, अब al snow को हम में से बहुत सारे लोग जानते होंगे पहले से ही, WWE में वो एक सुपरस्टार से नाइन्टीज़ में और अर्ली टू थाउजेंड्स में। इसके बाद उन्होंने ट्रेनिंग की ओर रुख मोड़ा और उसके बाद 2018 में उन्होंने OVW को को परचेज कर लिया। इसके अलावा जो मेन कैरेक्टर हैं इस सीरीज़ में उनका नाम है मैट जोन्स। और मैट जोन्स एक रेडियो होस्ट होने के साथ साथ OVW के नए को ओनर भी हैं। वो al snow के साथ को ओन करते हैं OVW और इस पूरी सीरीज़ में बताया गया उनकी भी बैक स्टोरी, किस तरह से वो रेसलिंग के एक फ़ैन रह चुके हैं और अब एक रेसलिंग promotion ओन करते हैं। इसके बाद one of the backbones of OVW cash flow. अब कैश फ्लो भी बहुत सालों से रेसलिंग कर रहे हैं, एक तरह से लॉकर रूम के लीडर हैं वो। उनकी भी बैक स्टोरी बताई गई है, उनकी हासिल बताई गई है, किस तरह से वो अपने पैशन फॉर रेसलिंग से जुड़े रह चुके हैं, उनकी फैमिली ने उनको किस तरह से सपोर्ट किया, चाहे कम पैसे ही सही लेकिन फिर भी वो खुश हैं क्योंकि भाई हम वो कर रहे हैं जिसमें उनको खुशी मिलती है। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इस सीरीज़ को बाकी सीरीज़ से अलग करती है वो ये कि बाकी कुछ सीरीज़ में ये बताया जाता है कि किस तरह से बिग प्रमोशंस आज की डेट में आइडिएट करती हैं और एग्जीक्यूट करते हैं अपनी रेसलिंग, बिग सुपरस्टार्स के बिग पे चेक्स, उनकी उनके प्रोमोज, उनकी स्टोरी लाइंस। लेकिन OVW में हमें बताया कि किस तरह से WWE और aew सिर्फ टॉप ऑफ द क्रीम है, उसमें सिर्फ कुछ ही wrestlers आते हैं और बहुत सारे ऐसे wrestlers हैं यूएस में जो कि स्ट्रगल करते हैं, हासिल करते हैं डे इन डे आउट, ना ही केवल अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए बल्कि अपने पैशन को जीने के लिए, रेसलिंग से जुड़े रहने के लिए। और ये हसल सिर्फ साइड जॉब से रिलेटेड नहीं है कि वही wrestlers दिन में कुछ और काम करते हैं जिससे पैसे कमाते हैं और रात में रेसलिंग करते हैं। जब वो रेसलिंग करने आते भी हैं तो बाकी सब चीज़ें भी वो खुद ही कर रहे हैं। मैट भी खुद ही बिछा रहे हैं, चेयर्स भी खुद ही ओपन कर रहे हैं, promotion भी खुद कर रहे हैं, जाके पैम्पलेट्स बांट रहे हैं, टिकट सेल कर रहे हैं, अपने मर्चेंडाइज बेच रहे हैं। हमने ऐसी बहुत सारी वीडियोस देखी हैं top ten WWE superstars and how much pay check they get, यानी कि वो कितना पैसा कमाते हैं, जहाँ पे हमें देखने को मिलता है मिलियंस ऑफ डॉलर्स। यहाँ पर OVW के जो wrestlers हैं वो कुछ हंड्रेड्स एंड कुछ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स की बात कर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि स्ट्रगल एक्चुअली रियल है, ये ग्राउंड अप से बात की जा रही है और ये बहुत ही इमोशनल एंगल दिया गया है जब wrestlers की बैक स्टोरी बताई गई है। किस तरह से वो लोगों को एंटरटेन करने के लिए ना ही केवल अपनी बॉडी को सैक्रिफाइस करते हैं बल्कि अपने रिलेशनशिप्स को भी स्टेक पे डाल देते हैं। वो अपनी फैमिली से अलग रहते हैं, अगर साथ भी रहते हैं तो उनमें लड़ाइयाँ होती हैं, झगड़े होते हैं। किड्स को वो टाइम नहीं दे पाते, वीकेंड्स उनके साथ मना नहीं पाते, बर्थडेज, क्रिसमस, ये सब वो छोड़ के सिर्फ रेसलिंग करते हैं। तो अगर आप मेरी तरह रेसलिंग फ़ैन हैं तो ज़रूर आप ये टाइम निकाल सकते हैं एंड वॉच कर सकते हैं ये documentary series ऑन Netflix. अब ये सात एपिसोड की सीरीज़ है, हर एपिसोड करीब पचास फिफ्टी फाइव मिनट्स का है, तो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े छः सात घंटे आपकी लाइफ के ज़रूर लगेंगे। लेकिन मेरे हिसाब से ज़रूर आपको देखनी चाहिए। बैक स्टेज जब आपको पता चलेगा कि किस तरह से wrestlers कमिटेड रहते हैं रेसलिंग के लिए,
तो शायद उनके लिए हमारी रिस्पेक्ट और बढ़ जाएगी।
तो मेरे हिसाब से मस्ट वॉच है Wrestlers on Netflix. ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर देखनी है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Until next video, thank you.